Hello guys, welcome to Laxmi's food world. आज मैं आपको संतरे के छिलकों का फेस पैक बनाना बताऊंगी। तो सबसे पहले कढ़ाई में एक छोटी ग्लास दूध लीजिए और दूध में कुछ संतरे के छिलके डाल दीजिए। आज के बाद आप लोग भी संतरे के छिलकों को फेंकेंगे नहीं, संतरा भी खाइए और उनके छिलकों का भी यूज करिए। ये एकदम नेचुरल फेस पैक है। छिलकों को दूध में मुलायम होने तक पका लीजिए। बस दूध में अच्छा सा उबाल आ रहा है और छिलके भी मुलायम पड़ गए हैं और दूध कितना गाढ़ा हो चुका है ये देखिए, दूध गाढ़ा हो गया है। बस अब आप गैस को बंद कर दीजिए। बचा हुआ दूध छिलके खुद ही सोख लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, बचा हुआ दूध छिलकों ने सोख लिया है। अब इसे जार में डाल करके इसका पेस्ट बना लीजिए। पानी बिल्कुल भी ना डालिए। इसे आप चेहरे पे लगाइए, हाथ पैर पर लगाइए और अपनी त्वचा में निखार लाइए। चेहरे, हाथ पैर की जमा हुई गंदगी सब हट जाएगी, सारे रोम छिद्र खुल जाएंगे। बाहर से आप जो पैक खरीद कर लाते हैं उससे तो ये काफ़ी अच्छा है। ये देखिए फ्रेंड्स, पैक बनकर तैयार हो गया है। अभी आपको इसमें करना क्या है वो भी मैं आपको बताऊंगी। ये दो चम्मच बेसन है। बहुत से लोग बेसन, चावल का आटा, हल्दी वगैरह भून कर डालते हैं, लेकिन मैं कच्चा डाल रही हूँ। तो दो चम्मच बेसन है और दो चम्मच चावल का आटा। इसे मिक्स कर दीजिए। कुछ लोग गीला पैक लगाते हैं, तो गीला लगाने के लिए आप थोड़ा सा दूध डालकर इसे गीला कर लीजिए। जार में थोड़ा सा पेस्ट लगा था तो मैंने दो तीन चम्मच पानी डालकर निकाल लिया है। लेकिन इस तरीके से आप बनाएंगे तो आप हल्के हाथों से रगड़ कर साफ़ कर सकेंगे। मैं आपको हाथों पे लगाकर भी दिखा रही हूँ। तो इस प्रकार से थोड़ा सा लीजिए और लगाइए। बस दो चार मिनट तक इसके बाद धुल दीजिए। आप खुद ही देखेंगे कि कितनी बढ़िया चमक आ गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, तो आप लोग भी इसी प्रकार से होममेड पैक बनाइए और अपनी त्वचा में निखार लाइए। इसी प्रकार की अच्छी अच्छी टिप्स के साथ फिर आप सबसे मिलते हैं। तब तक के लिए thank you.